क्योंकि हॉस्टल में कभी कभी टेबल पर स्कूल के अंदर आप यार पढ़ रहे हो, आप टेबल कुर्सी पे पढ़ोगे। अगर आप बेड पे सुबह हम उठे, उसके बाद भाई बेड पे ही पढ़ रहे हैं, आधे घंटे बाद नींद आ रही है, फिर मम्मी आके हमें सुना रही है, चार बातें हम सुन रहे हैं, फिर हम उठ रहे हैं, पता चला आधा दिन हमारा वेस्ट हो गया है, हमारे अंदर एक नेगेटिव वाइब आ चुकी है, अब बचे हुए आधे दिन से हम प्रोडक्टिविटी निकालने की कोशिश कर रहे हैं, वो चीजें अवॉइड करनी है। पढ़ रहे हैं टेबल कुर्सी पे पढ़ेंगे, ये लिख लो, गांठ बांध लो इस चीज को, सीरियसली लेना है इसे। बेड पे है रेस्ट करेंगे, बेड पे है सोएंगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज के ऊपर आते हैं यार, मोबाइल का आपका स्लॉट आना चाहिए। आज के दिन यार वो जनरेशन है जो कि सबसे ज्यादा डिस्ट्रैक्शन किससे ले रही है, मोबाइल से। आपको अपने आप से कुछ चीजें करनी पड़ेंगी। पेपर हमारा तीन से चार महीने में स्नैपचैट उड़ा दो, इंस्टाग्राम उड़ा दो, इन सब चीजों की जरूरत नहीं है। कोई भी एक एप्लीकेशन है, कोई भी एप्लीकेशन है उसको उड़ा दो। आपको लगता है यार टेलीग्राम मेरे को लगता है सबसे सेफ है, तो सारे ग्रुप्स को म्यूट कर दो सिवाय एक के जिसमें आपको अच्छा लगता है कि यार हाँ यहाँ मेरे लिए इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं, आपको लगता है वो भी डिस्ट्रैक्शन है, उसे भी उड़ाओ। अगले तीन से चार महीने आपके हैं, ये मोबाइल वापस आ जाएगा। कॉलेज के चार साल मिलेंगे, उसके बाद जो आपकी पूरी जिंदगी है पचास सत्तर अस्सी साल की, वहां पे भी ये डिवाइस बेहतर ही होंगे, गायब नहीं होंगे। आपको अपने आप से ये सवाल पूछना है कि बची हुई जिंदगी में क्या मैं एक दस हजार का फोन चलाना चाहता हूं या फिर मैं एक आईफोन चलाना चाहता हूं।